हाल ही में भारत के सबसे पुराने राजनीतिक दल यानी Congress पार्टी का 138वां स्थापना दिवस आयोजित किया गया। अब हम जानते हैं कि भारत के स्वतंत्रता संग्राम में Congress पार्टी की एक विशेष भूमिका रही है। ऐसे में इस पार्टी के इतिहास को जान लेना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। आज इस वीडियो में हम इसी पार्टी के इतिहास को, Congress पार्टी की क्या हिस्ट्री रही है, इसकी स्थापना किस तरह से की गई, क्यों की गई, इन तमाम बिंदुओं को समझने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS की इस नई वीडियो में। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं, यानी उन बिंदुओं की बात कर लेते हैं जिनके जरिए हम अपनी वीडियो को आगे बढ़ाएंगे। तो वीडियो में सबसे पहले हम न्यूज़ यानी खबर की बात करेंगे। इसके बाद Congress पार्टी की स्थापना क्यों हुई उसकी पृष्ठभूमि को समझेंगे, स्थापना किस तरह से हुई, इसके अलावा पार्टी में वैचारिक बदलाव किस तरह से आया, एक आइडियोलॉजिकल शिफ्ट किस तरह से हुआ, उस पर भी बात करेंगे। अंत में सेफ्टी वाल्व थ्योरी को भी समझने की कोशिश करेंगे कि इस थ्योरी में क्या बातें की जाती हैं, उसके पक्ष और विपक्ष में क्या-क्या कहा जाता है, इसको समझेंगे और एक प्रश्न पर भी बात करेंगे। प्रश्न जो होगा वो प्रीलिम्स का है और आप कमेंट बॉक्स में इस प्रश्न का जवाब दे सकते हैं। आज का जो पूरा विषय है वो सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र एक से संबंधित है और आप इसे भारतीय आधुनिक इतिहास और भारतीय स्वतंत्रता संग्राम जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले आज की हमारी न्यूज देख लेते हैं, खबर देख लेते हैं। आज की हमारी जो खबर है वो इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन्ड सेक्शन से है। हमारी खबर कहती है on Congress foundation day a brief history of INC. INC यानी Indian National Congress. तो स्पष्ट तौर पर इस पूरी खबर में Congress के इतिहास को समझने की कोशिश की गई है कि भारत में आखिर 138 साल पहले किस तरह से एक पार्टी का गठन हुआ, क्यों हुआ और उस पार्टी ने क्या योगदान दिया भारत के आंदोलन में, इन तमाम बिंदुओं को समझने की कोशिश की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले पृष्ठभूमि पर बात करते हैं कि आखिर स्थापना हुई क्यों, इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो हम जानते हैं कि साल अठारह सौ सत्तावन में हमें एक क्रांति देखने को मिली थी, एक संग्राम देखने को मिला था जिसे भारत में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के तौर पर भी जाना जाता है। लेकिन यदि आप इतिहास की किताबों को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि अधिकांश इतिहासकार साल अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ पिचासी के दौर को भारतीय औपनिवेशिक इतिहास की किताब में काले अध्याय के तौर पर देखते हैं, एक डार्क चैप्टर के तौर पर देखा जाता है। इस संबंध में भारत के प्रसिद्ध इतिहासकार निरंजन खिलनानी ने अपनी किताब में लिखते हुए कहा है कि आप इतिहास के साक्ष्यों को जितना ज्यादा पढ़ेंगे, इतिहास के रिकॉर्ड्स को जितना ज्यादा पढ़ेंगे, आपको इस संबंध में उतना ज्यादा ही स्पष्ट होता जाएगा कि साल अठारह सौ सत्तावन और अठारह सौ का जो दौर था वो कितना तनाव से भरा हुआ था, इसके अलावा कितनी ज्यादा उत्पीड़न से भरा हुआ था। इस पूरे दौर में ब्रिटिश सरकार ने भारतीय लोगों पर बहुत ज्यादा उत्पीड़न किया, भारतीय लोगों के बीच तनाव बहुत ज्यादा बढ़ने लगा और इस तनाव ने एक असंतोष को जन्म दिया। और 1860 से 1870 का जो दशक था, उस पूरे दशक के दौरान जो तमाम घटनाएं हुई, उन घटनाओं की वजह से ये असंतोष अपनी चरम पर पहुंच गया और इसी असंतोष ने अंततः संगठित रूप लिया साल अठारह में जब भारत में Congress पार्टी का गठन किया गया। अब गठन की बात किस तरह से हुई, वो पूरी घटना क्या थी, इसको समझने से पहले ये जान लेना भी जरूरी हो जाता है कि आखिर वो कौन सी घटनाएं थी जिन्होंने Congress पार्टी के गठन को, Congress पार्टी की स्थापना को प्रेरित किया, कौन सी ऐसी घटनाएं थी। तो इसमें सबसे पहली घटना थी सूखे की घटना। ऐसे इतिहास के साक्ष्यों में हमें कई रिकॉर्ड्स में देखने को मिलता है कि 1860 से 1870 के दशक में हमें भारत में, इंडियन सबकॉन्टिनेंट में बहुत सारी सूखे की घटनाएं देखने को मिली थी और इन घटनाओं के दौरान हजारों लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी थी, बहुत सारे लोगों की मौत हुई थी। इसके अलावा इसी पूरी अवधि के दौरान कई तरह की बीमारियां भी देखने को मिली और इन बीमारियों की वजह से ऐसा कहा जाता है कि सूखे की वजह से और बीमारियों की वजह से जिन क्षेत्रों में फेमाइन आया था उन क्षेत्रों की तकरीबन 25% आबादी समाप्त हो गई थी पूरी तरह से। तो व्यापक स्तर पर लोगों की जान गई थी और इस तरह की घटना की वजह से, इस तरह की प्राकृतिक घटना की वजह से उस पूरी अवधि के दौरान महंगाई में 300% तक की बढ़ोतरी देखने को मिली थी। उस समय इन्फ्लेशन रेट 300% तक बढ़ गया था, यानी आम लोगों को जो सामान्य कीमतें थी उनमें 300% ज्यादा कीमत चुकानी पड़ रही थी। और इसी पूरी अवधि के दौरान ब्रिटिश सरकार द्वारा भूमि राजस्व दर और किराए में भी बहुत ज्यादा बढ़ोतरी कर दी गई। तो जाहिर तौर पर लोगों पर दुगना दबाव आने लगा। एक ओर तो उन्हें बहुत सारे महंगे दामों पर चीजें खरीदनी पड़ रही थी, वहीं दूसरी ओर उन्हें ज्यादा कर भी चुकाना पड़ रहा था। तो इसी पूरी स्थिति की वजह से आम लोगों में सरकार के खिलाफ जो भावना थी वो और ज्यादा प्रबल होने लगी, सरकार के खिलाफ जो असंतोष की भावना थी वो और ज्यादा बढ़ने लगी। और साल 1877 में एक ऐसी घटना हुई जिससे ये जो पूरी ये जो पूरी असंतोष की भावना थी इसमें और ज्यादा बढ़ोतरी हो गई। दरअसल साल 1877 के आसपास, 1870 के दशक में ब्रिटिश ब्रिटेन में रानी विक्टोरिया आई थी और इसी इसी पूरी घटना को मार्क करने के लिए, इसी घटना को चिन्हित करने के लिए दिल्ली में एक बड़े समारोह का आयोजन किया गया। तो इस इस तरह से एक ओर तो आम लोग फेमाइन का सामना कर रहे थे, भुखमरी का सामना कर रहे थे, लोगों के पास खाने के लिए पैसे नहीं थे, वहीं दूसरी ओर दिल्ली में ब्रिटिश हुकूमत द्वारा, ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा समारोह का आयोजन किया जा रहा था। तो जाहिर तौर पर इसकी वजह से लोगों में असंतोष की भावना बहुत ज्यादा बढ़ने लगी।
इसके अलावा इस पूरी अवधि के दौरान साल 1860 से 1870 के दौरान ब्रिटिश सरकार द्वारा जिस तरह के कानून लागू किए गए, उन कानूनों ने भी असंतोष की भावना को बढ़ाने में बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका अदा की। इस संबंध में साल 1877 का वर्निकुलर प्रेस एक्ट काफी ज्यादा प्रमुख है, जिसको मुख्य तौर पर भारत में प्रेस स्वतंत्रता पर रोक लगाने के लिए लागू किया गया था। दरअसल इस पूरी अवधि के दौरान साल 1870 से साल 1860 से 70 की अवधि के दौरान भारत में जो प्रेस थी, उस प्रेस को ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ एक प्रमुख आवाज के तौर पर देखा जाता था। ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ आवाज उठाने के लिए प्रेस को प्रयोग किया जाता था, आर्टिकल्स लिखे जाते थे, लेटर्स लिखे जाते थे और इन्हीं तमाम चीजों को रोकने के लिए भारत में राष्ट्रवादी भावना को पनपने से रोकने के लिए ब्रिटिश सरकार द्वारा साल 1800 में इस तरह का कानून लागू किया गया। तो इस तरह से ये एक प्रमुख बात थी, ये एक प्रमुख रीजन था। इसके अलावा साल अठारह सौ तिरासी में ब्रिटिश सरकार द्वारा ब्रिटिश जो काउंसिल थी वहां पर इल्बर्ट बिल की हार हो गई। अब ये जो इल्बर्ट बिल था, इस बिल का प्राथमिक उद्देश्य उस समय भारत की जो न्यायपालिका में मौजूद भेदभाव को, डिस्क्रिमिनेशन को पूरी तरह से समाप्त करना था। दरअसल उस समय ये प्रथा बहुत ज्यादा प्रचलित थी कि यदि कोई यदि कोई अंग्रेज अफसर है और उस पर कोई मुकदमा चलाया जा रहा है तो उस मुकदमे में जो जूरी होगी उसमें कोई भी भारतीय व्यक्ति शामिल नहीं होगा, क्योंकि भारतीय व्यक्तियों को ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा, अंग्रेज अफसरों द्वारा कमतर समझा जाता था। लेकिन इस बिल के जरिए, इल्बर्ट बिल के जरिए इस भेदभाव को समाप्त करने की कोशिश की जा रही थी। लेकिन जब इस पूरे काउंसिल में इस बिल की हार हो गई तो इसकी वजह से भारतीय लोगों को यह महसूस होने लगा कि ब्रिटिश सरकार हमेशा से ही भारतीयों को कमजोर समझती रही है और भारतीयों की हमेशा से ही अवहेलना की जाती रही है। और इसी वजह से, इन्हीं तमाम बिंदुओं की वजह से अंततः साल 1880 का जब दशक आया, इस पूरे 80 के दशक की शुरुआत में आम लोगों में असंतोष की भावना बहुत तेजी से बढ़ने लगी, अपने चरम पर पहुंच गई और इसी असंतोष की भावना ने अंततः जन्म दिया Congress पार्टी को। अब Congress पार्टी की स्थापना में एक ब्रिटिश अधिकारी जिनका नाम था एलन ऑक्टेवियन ह्यूम यानी AO Hume, इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका अदा की थी। ये एक ब्रिटिश ब्यूरोक्रेट थे जो कि साल अठारह सौ बयासी में ब्रिटिश सरकार की सेवा से सेवानिवृत्त हुए थे, रिटायर हुए थे और इन्हें भारतीय संस्कृति और भारतीय धर्म में काफी काफी ज्यादा, काफी खासी दिलचस्पी थी और इसी वजह से ये थियोसोफिकल सोसाइटी के भी सदस्य थे, जहां पर धार्मिक मामलों पर चर्चा की जाती थी। और साल अठारह सौ चौरासी में इसी थियोसोफिकल सोसाइटी का एक वार्षिक सम्मेलन आयोजित किया गया मद्रास के अड्यार में और इसी वार्षिक सम्मेलन के दौरान AO Hume ने एक संगठन बनाने का विचार पेश किया। इस पूरी, इस पूरे वार्षिक सम्मेलन के दौरान केवल सत्रह लोग मौजूद थे और इन्हीं सत्रह लोगों के बीच ए ओ ह्यूम ने एक संगठन बनाने की बात की, एक अखिल भारतीय स्तर पर, पैन इंडिया लेवल पर, जिसकी जो मौजूदगी होगी वो भारत के तकरीबन तमाम क्षेत्रों में, सभी क्षेत्रों में मौजूद होगा वो संगठन। एक ऐसे संगठन को बनाने की बात की गई। इसके बाद ये विचार और आगे बढ़ा और अंततः ये तय किया गया कि साल अठारह में पुणे में एक अधिवेशन आयोजित किया जाएगा, एक समारोह आयोजित होगा जहां पर औपचारिक तौर पर Congress पार्टी का गठन किया जाएगा। लेकिन जब साल अठारह पास आया तो पुणे में एक बीमारी फैलने लगी, कालरा फैलने लगा। इसके बाद इस पूरे जो वेन्यू था, जो लोकेशन थी, उसको शिफ्ट कर दिया गया और ये तय किया गया कि 28 दिसंबर अठारह को बॉम्बे में बॉम्बे में Congress का एक अधिवेशन आयोजित होगा और इसी अधिवेशन के दौरान 28 दिसंबर अठारह को बहत्तर लोग मौजूद थे जो बॉम्बे में अधिवेशन हुआ था और इसी अधिवेशन के दौरान औपचारिक तौर पर, आधिकारिक तौर पर Congress पार्टी की स्थापना की गई थी। तो Congress पार्टी का पहला अधिवेशन बॉम्बे में आयोजित हुआ था जिसमें बहत्तर लोग मौजूद थे और इन्हीं बहत्तर लोगों ने सर्वसम्मति से व्योमेश चंद्र बनर्जी को Congress पार्टी का अध्यक्ष चुना था। तो ये तो Congress पार्टी की स्थापना की बात हुई। अब यहाँ सवाल उठता है कि आखिर स्थापना हुई क्यों थी, उद्देश्य क्या था? तो उद्देश्यों की बात करें तो सबसे पहला उद्देश्य यही था कि भारत में एक अखिल भारतीय संगठन बनाया जाए, एक पैन इंडिया संगठन बनाया जाए, जिस संगठन में भारत के सभी तबकों के लोग शामिल होंगे, सभी स्टेटस के लोग शामिल होंगे और इस संगठन के माध्यम से मुख्य तौर पर एक व्यापक राष्ट्रवादी आंदोलन की शुरुआत की जाएगी, एक राष्ट्रव्यापी आंदोलन शुरू किया जाएगा जिसकी पहुंच भारत के इंडियन सब कॉन्टिनेंट के सभी कोनों में होगी। इसके अलावा इस पूरे आंदोलन के जरिए, इस पूरी पार्टी के जरिए प्राथमिक तौर पर लोगों को राजनीतिक रूप से पॉलिटिकली एजुकेट करने की भी बात की गई थी। और इसी पूरे उद्देश्य को आगे बढ़ाते हुए Congress पार्टी ने ब्रिटिश सरकार से सरकारी परिषदों में जो गवर्नमेंट काउंसिल्स थी उन परिषदों में भारतीय लोगों को शामिल करने की भी मांग की थी। इसके अलावा आगे चलकर Congress पार्टी द्वारा जो ब्रिटिश सिविल सेवाएं थी उन सेवाओं के इंडियनाइजेशन की भी बात की गई थी, भारतीयकरण की भी बात की गई थी कि इन सेवाओं में भारतीय लोगों को भी शामिल किया जाए। तो इस तरह से हम संक्षेप में समग्र तौर पर कह सकते हैं कि Congress पार्टी का प्राथमिक उद्देश्य आम लोगों के पक्ष में ब्रिटिश सरकार की नीतियों को इन्फ्लुएंस करना था, यानी ब्रिटिश सरकार को इस तरह की नीति बनाने के लिए मजबूर करना था जिन नीतियों से आम भारतीय लोगों को कुछ फायदा हो सके। तो ये तो Congress पार्टी की स्थापना की बात हुई, लेकिन यहाँ पर एक सवाल बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि जब Congress पार्टी की स्थापना प्राथमिक तौर पर प्रारंभ में केवल ब्रिटिश सरकार की नीतियों को इन्फ्लुएंस करने के लिए हुई थी, तो आखिर इस पॉलिटिकल आइडियोलॉजी में बदलाव किस तरह से आया कि आखिर Congress पार्टी ने आगे चलकर स्वतंत्रता की बात किस तरह से की, उस पूरी जर्नी को समझने की कोशिश करते हैं।
तो पॉलिटिकल वैचारिक बदलाव किस तरह से आया उस पर बात करें तो पार्टी की स्थापना के बाद पार्टी के सदस्यों ने राजनीतिक संघर्ष जारी कर दिया, राजनीतिक संघर्ष शुरू हो गया, पॉलिटिकल स्ट्रगल शुरू हो गया और इस पूरे स्ट्रगल के दौरान मुख्य तौर पर ब्रिटिश दृष्टिकोण को बदलने की कोशिश की गई, खासतौर पर भारतीय लोगों के अधिकारों के हितों में, यानी भारतीय लोगों को अधिकार मिल सके इस लिहाज से ब्रिटिश सरकार के पर्सपेक्टिव में उनका जो दृष्टिकोण था उसमें बदलाव करने की कोशिश की जाने लगी, लेकिन कुछ बड़ा बदलाव देखने को नहीं मिला। पार्टी की स्थापना के बहुत लंबे समय तक कोई भी बड़ा बदलाव नहीं आया और इसी वजह से कई लोगों द्वारा AO Hume और उनसे जुड़े तमाम अन्य लोगों की आलोचनाएं भी की जाने लगी। ब्रिटिश सरकार भी AO Hume की आलोचना करने लगी और आम भारतीय लोग भी AO Hume की आलोचना करने लगे। ब्रिटिश सरकार इस आधार पर उनकी आलोचना कर रही थी कि AO Hume उसी सिस्टम को समाप्त करना चाहते हैं, उसी सिस्टम को बदलना चाहते हैं जिस सिस्टम की वजह से उन्हें इतना ज़्यादा लाभ मिला है, जबकि आम भारतीय लोग इस आधार पर आलोचना कर रहे थे कि इतने बड़े आंदोलन शुरू होने के बावजूद भी अभी तक कोई विशेष बदलाव देखने को नहीं मिला है, कोई इच्छित परिणाम अभी तक सामने नहीं आया है। इसी पूरे परिदृश्य में 19वीं सदी के अंत में साल अठारह सौ चौरानवे के आसपास AO Hume वापस लंदन चले गए। जब AO Hume वापस लंदन चले गए तो इस तरह से अब Congress पार्टी का जो नेतृत्व था वो आखिरकार भारतीयों के हाथों में आ चुका था। तो इस तरह से पार्टी का नेतृत्व तो अब भारतीय लोगों के हाथों में था, लेकिन उस समय भी अक्सर Congress पर यह आरोप लगते थे कि Congress पार्टी उस समय केवल शिक्षित और उच्च वर्ग का ही दल है, केवल शिक्षित लोगों की ही पार्टी है जिसमें मुख्य तौर पर ऐसे लोग शामिल हैं जो कि विदेशों से पढ़कर आए हैं। लेकिन इस धारणा में बदलाव आना तब शुरू हुआ जब Congress पार्टी ने अपनी रीजनल ब्रांचेस गठित करना शुरू किया गया और जब ये प्रांतीय शाखाओं की शुरुआत हुई तो Congress पार्टी में नए-नए लोग जुड़ने लगे और जब नए लोग जुड़ने लगे तो इसकी वजह से Congress पार्टी में हमें डाइवर्सिटी भी देखने को मिलती है, विविधता भी देखने को मिलती है। और इस तरह से Congress पार्टी के जो सदस्य थे वो मुख्य तौर पर ब्रिटिश सरकार की जो तमाम नीतियां थी, उत्पीड़न से जुड़े जो तमाम मुद्दे थे, उनके खिलाफ मुखरता से आवाज उठाने लगे, मुखर आवाज उठाने लगे। इस पूरी अवधि के दौरान Congress पार्टी के जो सदस्य थे उन्होंने बंगाल के, बंगाल में आए अकाल के खिलाफ अपनी आवाज उठाई। इसके अलावा भारत से धन की निकासी के खिलाफ भी आवाज उठाई गई। इस कॉन्सेप्ट को ड्रेन ऑफ वेल्थ कहा जाता था जिसे दादा भाई नौरोजी द्वारा पेश किया गया था। तो इस तरह से तमाम मुद्दों के खिलाफ आवाज उठाई गई, लेकिन इसके बावजूद भी इस पूरी अवधि के दौरान जो Congress पार्टी की कार्यप्रणाली थी उस कार्यप्रणाली में मुख्य तौर पर प्रार्थनाओं और याचिकाओं पर जोर दिया जाता था। इस पूरी अवधि के दौरान Congress पार्टी की वर्किंग जो प्रोसेस था उस प्रोसेस में Congress पार्टी के जो सदस्य थे वो अधिकारियों को पत्र लिखते थे, लेटर लिखते थे, उनके खिलाफ आर्टिकल्स लिखे जाते थे। तो इस तरह से एक एलिटिस्ट हमें फॉर्म देखने को मिलती है। मुख्य तौर पर प्रार्थनाओं और याचिकाओं पर जोर दिया जाता है, लेकिन जैसे जैसे Congress पार्टी में डाइवर्सिटी आती जाती है तो विरोध के तरीके भी बदलते जाते हैं।
हम जानते हैं कि Congress पार्टी की जो डाइवर्सिटी थी वो उसकी सबसे बड़ी शक्ति थी, सबसे बड़ी विशेषता थी। और उस समय अपनी स्थापना के लंबे समय बाद Congress पार्टी में एक समय ऐसा भी आया कि भारत के जो तमाम आइडियोलॉजिकल ग्रुप्स थे वो सभी Congress पार्टी से, अलग-अलग विचारधाराओं के लोग भी Congress पार्टी से जुड़े हुए थे। लेकिन इस बड़ी शक्ति का, इस बड़ी विशेषता का नुकसान भी आगे चलकर Congress पार्टी को झेलना पड़ा। और इसका पहला नुकसान आया साल 1906 में, जब Congress पार्टी का सूरत अधिवेशन आयोजित किया गया और इस पूरे अधिवेशन के दौरान नरम दल और गरम दल के बीच वैचारिक मतभेद देखने को मिला, आइडियोलॉजिकल डिस्प्यूट देखने को मिला। इस पूरी, इस पूरे अधिवेशन में जो नरम दल का नेतृत्व कर रहे थे गोपाल कृष्ण गोखले और सुरेंद्र नाथ बनर्जी, जबकि गरम दल का नेतृत्व कर रहे थे बाल गंगाधर तिलक और लाला लाजपत राय। दरअसल दोनों के बीच मतभेद ये था कि इस अधिवेशन से पहले साल 1905 में ब्रिटिश भारत सरकार द्वारा बंगाल का विभाजन कर दिया गया था और इस पूरे विभाजन के बाद साल 1906 में प्रिंस ऑफ वेल्स भारत का दौरा कर रहे थे। अब इस दौरे को लेकर जो गरम दल था, गरम दल के नेताओं का मानना था कि भारत में Congress पार्टी को इस पूरे दौरे का विरोध करना चाहिए, जबकि गरम दल के नेताओं का मानना था कि Congress पार्टी को इस तरह का, इस तरह का कोई भी कदम नहीं उठाना चाहिए। इसी को लेकर दोनों, दोनों दलों के बीच मतभेद हुआ, दोनों दलों के बीच वैचारिक डिस्प्यूट हुआ और ये डिस्प्यूट आगे चलकर Congress पार्टी के विभाजन को जन्म देता है और साल 1906 के सूरत अधिवेशन में Congress पार्टी का विभाजन हो जाता है। हालांकि 1915 में ये दोनों दल एक साथ फिर से वापस आ जाते हैं और इस तरह का विभाजन हमें आगे चलकर बहुत सारे विभाजन देखने को मिलते हैं, जिसमें 1960 में इंदिरा गांधी और सिंडिकेट के बीच जो लड़ाई हुई थी वो काफी ज्यादा प्रमुख मानी जाती है, काफी दिलचस्प मानी जाती थी। इस पूरी लड़ाई में एक ओर इंदिरा गांधी की इंदिरा गांधी के समर्थक मौजूद थे, वहीं दूसरी ओर सिंडिकेट के समर्थक मौजूद थे। इस पूरी, इस पूरी लड़ाई में इंदिरा गांधी जो थी वो सोशलिज्म के पक्ष में थी, वो बैंकों के नेशनलाइजेशन के पक्ष में थी, जबकि जो सिंडिकेट था वो बैंकों के नेशनलाइजेशन के पक्ष में नहीं था। और अंततः Congress पार्टी का इस पूरे घटना के बाद 1960 में दोबारा से विभाजन हो गया था। तो ये तो वैचारिक मतभेद की बात हुई, वैचारिक बदलाव की बात हुई। अब अंत में इस पूरी, इस पूरी वीडियो का अंत करने से पहले हमारे लिए सेफ्टी वॉल्व थ्योरी को, सेफ्टी वॉल्व सिद्धांत को जान लेना भी जरूरी हो जाता है। दरअसल ये सिद्धांत कहता है कि जो Congress पार्टी गठित की गई थी उन अठारह सौ पिचासी में, Congress पार्टी का गठन भारतीयों के हितों में नहीं बल्कि खुद ब्रिटिश सरकार के हित में किया गया था। और यदि अठारह सौ पिचासी में Congress पार्टी का गठन नहीं होता तो भारत को उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले ही आजादी प्राप्त हो जाती। क्या कहते हैं इस, इस पूरी थ्योरी के सिद्धांत, इस पूरे सिद्धांत के समर्थन में क्या कहा जाता है, क्या तर्क दिए जाते हैं, उनकी बात करते हैं। तो इस सिद्धांत में ये कहा जाता है कि दरअसल जब AO Hume साल अठारह सौ बयासी में ब्रिटिश सरकार की सेवा में लगे हुए थे तो उन्हें एक खुफिया रिपोर्ट प्राप्त हुई थी। इस खुफिया रिपोर्ट में, इस इंटेलिजेंट रिपोर्ट में ये कहा गया था कि भारत में आम लोगों में असंतोष जो है वो बहुत तेजी से बढ़ रहा है और इस असंतोष की वजह से भारत में जल्द ही ब्रिटिश सरकार के खिलाफ साल अठारह जैसी एक और क्रांति देखने को मिल सकती है। ब्रिटिश सरकार इस पूरी रिपोर्ट से डर गई थी, AO Hume इस पूरी रिपोर्ट से डर गए थे और अंततः वो इस रिपोर्ट को लेकर उस समय के वायसरॉय लॉर्ड डफरिन के पास लेकर गए इस पूरी रिपोर्ट को। और रिपोर्ट के साथ उन्होंने एक योजना भी बनाई, एक प्लान भी बनाया। प्लान था कि भारत में अखिल भारतीय स्तर पर एक राजनीतिक संगठन बनाया जाए। इस राजनीतिक संगठन में भारत के शिक्षित लोगों को शामिल किया जाएगा और इस राजनीतिक संगठन के जरिए भारत के शिक्षित लोग ब्रिटिश सरकार के खिलाफ अपनी तमाम समस्याओं को, तमाम चिंताओं को ब्रिटिश सरकार के समक्ष पेश कर सकेंगे। तो इस तरह से एक शांतिपूर्ण तरीके से वार्ताओं को बढ़ावा दिए जाने की बात की गई ताकि भारत में किसी भी क्रांति की संभावना को पूरी तरह से समाप्त किया जा सके। तो इस तरह से इसे एक सेफ्टी वल्व के तौर पर, एक सुरक्षा कवच के तौर पर यूज किया गया Congress पार्टी को। अब इस पूरे सिद्धांत के पक्ष में दो तर्क दिए जाते हैं। पहला तर्क यह है कि जब Congress पार्टी की स्थापना हुई थी तो स्थापना के समय Congress पार्टी ने भारत में स्वतंत्रता की बात नहीं की थी, भारत को आजाद करने की बात नहीं की गई थी, बल्कि प्रारंभ में केवल ब्रिटिश सरकार की नीतियों को इन्फ्लुएंस करने की बात की गई थी। तो जाहिर तौर पर उस समय ब्रिटिश सरकार ने Congress को एक सुरक्षा कवच के तौर पर गठित किया गया था। दूसरा तर्क ये दिया जाता है कि यदि Congress पार्टी ब्रिटिश सरकार से नहीं मिली होती तो आखिर उस समय के वायसरॉय ने Congress पार्टी के तमाम अधिवेशनों को आयोजित करने की अनुमति क्यों दी, इस पार्टी को गठित करने की अनुमति क्यों दी गई। लेकिन इस इस पूरी थ्योरी के विपक्ष में भी एक तर्क दिया जाता है। विपक्ष में तर्क ये रहा है कि AO Hume ने भले ही Congress पार्टी को स्थापित किया हो, लेकिन जो उस पार्टी में भारतीय लोग मौजूद थे उन भारतीय लोगों ने AO Hume का प्रयोग किया ताकि एक ऐसा संगठन बनाया जा सके जिसके माध्यम से भारत में जो तमाम आंदोलन चल रहे हैं ब्रिटिश सरकार के खिलाफ, उन आंदोलनों को एक संगठित रूप मिल सके, एक ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म मिल सके, जिसमें AO Hume का यूज इसलिए किया गया क्योंकि उस समय ब्रिटिश सरकार यदि कोई भारतीय इस तरह का संगठन बनाता तो उस संगठन को पूरी तरह से उस संगठन पर प्रतिबंध लगा दिया जाता। इसी वजह से AO Hume को इस संगठन को बनाने के लिए केवल यूज किया गया था एक इंस्ट्रूमेंट के तौर पर। तो ये तो सेफ्टी वाल्व थ्योरी थ्योरी हुई, सेफ्टी वाल्व सिद्धांत हुआ। अब अंत में एक प्रश्न पर बात कर लेते हैं। प्रश्न जो है वो प्रीलिम्स का है और आप इस वीडियो में जिन तथ्यों पर चर्चा की गई है उनके आधार पर इस प्रश्न को आसानी से हल कर सकते हैं। हमारा प्रश्न है कि Congress पार्टी का पहला अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया था? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए कलकत्ता में, ऑप्शन बी शिमला में, ऑप्शन सी पुणे में या फिर ऑप्शन डी बॉम्बे में। आप कमेंट बॉक्स में सवाल का जवाब दे सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो के जरिए जिन बिंदुओं पर चर्चा की गई है वो आपको समझ में आएंगे और यदि आपके प्रश्न पत्र में इससे संबंधित कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।